आजमगढ़ में जीतने के बाद DineshalalYadav Nirahua सर ने ये कहा है कि जो कुछ वादे किए हैं वो सब कुछ पूरा करेंगे। पिछले ढाई सालों तक आजमगढ़ के लिए बहुत कुछ करेंगे। भोजपुरी दर्शकों को, अपने फैंस को भी नाखुश नहीं करेंगे, क्योंकि पहले से ही पंद्रह फिल्में, पंद्रह फिल्मों की शूटिंग कर रखी है जो एक के बाद एक रिलीज पर होगी। हर दो महीने में Nirahua जी की फिल्में रिलीज होगी और इस बीच अगर बहुत इंपॉर्टेंट फिल्म आ जाती है, बहुत अच्छी कहानी स्क्रिप्ट आ जाती है, तो उस फिल्म की शूटिंग आजमगढ़ में ही होगी, ऐसा Nirahua जी ने कहा है। Nirahua जी ने कहा है कि भाई आजमगढ़ में ही मैं रहता भी हूँ और अब तो सांसद हूँ, तो आजमगढ़ पे ज़्यादा से ज़्यादा फिल्मों की शूटिंग होगी। लेकिन एक बहुत बड़ी बात यहाँ उभर कर निकली है। जिन पत्रकार महोदय ने Nirahua जी का इंटरव्यू लिया है, उन्होंने एक सवाल और दागा Nirahua जी से। उन्होंने कहा कि आपका जो करियर है, आपकी जो लाइफस्टाइल है, आपकी जो पूरी की पूरी कहानी है, एक छोटे से घर का लड़का अचानक से गाना गाता है, फिर भोजपुरी का सुपरस्टार हो जाता है, नेतागिरी में एंट्री होती है, कद्दावर नेता बन जाता है और सांसद भी बन जाता है। बहुत ही प्यारी अच्छी सी कहानी Nirahua सर आपकी खुद है। तो क्या आप आगे चल के अपने लाइफ में कभी खुद की बायोग्राफी बनाएंगे? क्या कभी खुद की बायोग्राफी पे काम करेंगे? Nirahua सर पहले तो हंसे, मुस्कुराए, उसके बाद प्यारा सा एक जवाब दिया है कि हाँ, अगर उस टाइप की स्क्रिप्ट आती है, हाँ अगर वो स्क्रिप्ट पढ़कर मुझे अच्छा लगता है, हाँ अगर वो स्क्रिप्ट वाकई में मेरी जीवनी के लायक है, बायोग्राफी के लायक है, तो why not, क्यों नहीं, मैं क्यों नहीं अपनी बायोग्राफी पे काम करूंगा। तो दोस्तों एक खबर और अब साफ हो गई है कि आगे चलकर अगर आपको Nirahua जी की बायोग्राफी बन रही है, इस तरह की, अ, खबर मैं सुनाता हूं, तो चौंकने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि वाकई में Nirahua सर की जो ज़िंदगी है उस पर कहानी बनना, उनकी बारीकियों को जानना, किस तरह से, अ, गरीबी से अमीरी का सफ़र उन्होंने, अ, पार किया है, क्यों आखिर लोग उन्हें जेंटलमैन कहते हैं, क्यों हर प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, एक्टर, को स्टार उनसे खुश होता है, क्यों एक साफ सुंदर साफ सुथरी सी छवि के इंसान है Nirahua सर, और उनकी ये कहानी अगर हमें किसी फिल्म के जरिए देखने को मिलती है तो why not, क्यों नहीं। मैं बहुत एक्साइटेड हूं, आप कितने हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। नमस्कार।